जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ। दोस्तों तीन बज के तैंतीस मिनट हुई है, जस्ट तीन मिनट पहले मार्केट बंद हुआ और आज मार्केट ने बुधवार को प्लस में बंद किया है। आफ्टर सो मेनी वीक्स बुधवार को हमेशा निगेटिव बंद होता था। बीच में एक सत्ताईस तारीख वाला बुधवार हालांकि पॉजिटिव था, लेकिन वो खुला भी पॉजिटिव ही था। आज निगेटिव खुल के पॉजिटिव बंद हुआ, जबकि हर बुधवार को पॉजिटिव खुल के निगेटिव हो रहा था। ये भी मैं बताऊंगा। और उसके बाद क्या होता था, थर्सडे को हम लोग हमारी फिर से फाड़ देता था जितनी बियर्स की। अब थर्सडे को कल बुल्स की फाड़ देगा, एक ही दिन में ढाई सौ से तीन सौ पॉइंट कल निफ्टी गिर सकता है, वो भी बताऊंगा, लेकिन सब कुछ बताऊंगा। चलिए सबसे पहले मैं देखता हूं कि मेरा क्या क्या मैसेज डाले। आप एक्यूरेसी ऑफ मैसेज देखिएगा खाली, बस पहले हम मैसेज की बात कर लेते हैं, उसके बाद चार्ट भी देखिए। तीन बज के चौंतीस मिनट मेरे पास कोई क्लू नहीं रहता है। अभी तीन चौंतीस हुई, तीन तैंतीस पर वीडियो स्टार्ट किया था, तीन तैंतीस यानी कि तीन मिनट बाद बाद। और मैं आपको प्योर एनालिसिस करके बताऊंगा, यहाँ मेरा कुछ पर्सनल व्यू नहीं रहेगा, ठीक है। अब देखिए ये मेरी ग्रुप है, अब यहाँ पे आपको चार ही मेंबर दिख रहे हैं, हमारे पास गरीब लोगों के पास इतने ही आते हैं। दस जनवरी बाई BANKNIFTY सैंतालीस हजार कॉल, नौ बज के उनचालीस मिनट। आज का लो कितना, चार सौ पचास। इसी कॉल का लो अगर आप देखोगे तो चार सौ पचास, नौ उनचालीस पे दे दिया था, लेकिन कुछ लोगों ने बोला सर हमको डिले मिलते मिलते ये भाग गया, तो मैंने इसको, इसको मैं क्रेडिट नहीं लूँगा अपना, लेकिन मैंने ईमानदारी से चार सौ चालीस से साठ लिखा था, मगर कुछ लोगों को नहीं मिला। तो चलिए देखते हैं पहले BANKNIFTY का ये कॉल कहाँ पे है अभी। ये कॉल अभी चल रहा है सिक्स नाइन्टी सेवन और सुबह का आप लो देखिए इसका कितना है, चार सौ पचास। तो ये फिगर जो मैंने लिखे थे वो एक्टिवेट जरूर हुआ, एक्टिवेट जरूर हुआ चार सौ चालीस से साठ के बीच लिखा था ना, एग्जैक्टली चार सौ पचास का लो बनाया। एक्यूरेसी देखिएगा। H D F C bank का शॉर्ट काट लीजिए नौ बज के छप्पन मिनट, जो कल शॉर्ट बोला था आपको सोलह सौ बयासी में, आज कुछ <coughs> बावन तिरपन या कुछ पे लिखा था मैंने। ओ एन जी सी का दो सौ पंद्रह वाला कॉल ले लीजिए। आप लोग को याद होगा मैंने ओ एन जी सी की डिलीवरी आपको समझाया था कैसे लेना है। दो रुपये साठ पैसा, मुझे पता था एक बार दो सौ नौ रुपये तक ओ एन जी सी आएगा ब्रेकआउट को रिटेस्ट करने के लिए। अब यहाँ से ओ एन जी सी तीन सौ रुपये जाएगा एक साल में डिलीवरी वालों के लिए, और जो लोग ट्रेडिंग करते हैं उसके लिए एक महीने में दो सौ चौबीस से बत्तीस जाएगा। दो सौ पंद्रह का कॉल मैंने लिखा, दो साठ पे ले लीजिए, और दो रुपये आएगा तो और एक ऐड, ऐड करिएगा। स्टॉप लॉस स्ट्रिक्टली एक रुपया, टारगेट छः से बारह रुपया जनवरी में। तो देखते हैं ये वाला क्या हुआ आज दो सौ पंद्रह का कॉल।
दो सौ पंद्रह का कॉल ये रहा। अभी ट्रेड हो रहा है तीन रुपये में, लास्ट ट्रेड तीन रुपये में, लेकिन इसका लो देखिए, मेरे देने के बाद दो रुपया आया, देने के बाद दो रुपया आया, ईमानदारी से बोलो, काफ़ी देर बाद आया दो रुपये। तो मैंने क्या लिखा, if comes near to add करिएगा, तो एग्जैक्टली टू आया। देखिए कितना मैचिंग हो रहा है। और अब तीन रुपया हो गया, तो दो वाला का तीन हो गया, दो साठ वाला का भी तीन हो गया। एक रुपये का स्टॉप लॉस था, छः का टारगेट आपको दिखाऊंगा, ये आएगा, छः से बारह का टारगेट है। चलिए ये बाई कॉल है, बाई, ठीक है। आठ हजार में ये सब चाहिए क्या, और क्या चाहिए आपको, करोड़पति बन गए ऐसे। ओएनजीसी का फ्यूचर दो सौ नौ से ग्यारह के बीच आए तो पोजिशनल बाई करना है। स्टॉप लॉस ये पहले ही लिख दिया दस सैंतीस पे, ये आएगा, मुझे विश्वास था। एक सौ पचानवे का स्टॉप लॉस, टारगेट दो सौ चालीस विद इन जनवरी, अड़तीस सौ पचास की लॉट है इसकी। देखिए दो सौ नौ से ग्यारह आएगा तो बाई करना। देखिए इसका लो देखिए आज का दस रुपया आया ना, एग्जैक्ट आया, जो फिगर दे रहा हूँ वो आएगा। नौ से ग्यारह के बीच आए तो आपको बाई करना है, ये लिखा है, ठीक है। ये भी एक्टिवेट हुआ और अब तेरह रुपया कितना चल रहा है देख लीजिए, फ्यूचर में कितना चल रहा है, कहाँ है ओएनजीसी का फ्यूचर, तेरह रुपया चल रहा है, अड़तीस सौ पचास की लॉट है। अगर आप सोचो आपने ग्यारह में भी लिया, चलिए दस में नहीं लिया आपने, तो भी आपको दो रुपये मिल रहा है आज ही, ठीक है। उसके बाद दिया कल जो जुबलैंड फूड का पुट दिलाया था उसको पूरा प्रॉफिट बुक कर लो। पॉलीकैब का भी कल पुट दिलाया था, उसमें एग्जिट हो जाओ। इसका बैलेंस अपने को यहाँ दिखा, हाँ please treat BANKNIFTY call as cancelled because क्योंकि वो लेट हो गया था, ठीक है। इन्फी फरवरी पंद्रह सौ पुट जो मैंने फरवरी का पुट दिलाया था वो रॉकिंग, जो सेफ ट्रेडर्स है वो पचपन पे एग्जिट हो जाना, लेकिन मुझे इसका रिजल्ट ख़राब लगता है, तो जो लोग रिस्क टेकर्स है वो नब्बे के लिए खेल सकते हैं। ये दिलाया था कुछ फोर्टी थ्री में, ठीक है, फोर्टी टू या फोर्टी थ्री में। O N G C is confirm bullish. देखिए मैंने जब ओ एन जी सी गिर गया था ना साढ़े बारह बजे, जब ये, ये दस रुपये आया था फ्यूचर में और उसका पुट का दाम दो रुपये आ गया था, तब मैंने लिखा O N G C is confirm bullish बारह उनचास पे, सिर्फ ब्रेकआउट को रिटेस्ट करने के लिए गिरा है। In one year it will reach three hundred and this month and it will reach दो सौ छब्बीस टू दो सौ बत्तीस।
कॉन्फिडेंस बूस्टअप करने के लिए। तो हुआ, फायदा ही हुआ। फॉर रिस्क टेकर्स ओनली, ये, ये एक रिस्क टेकर्स के लिए इसलिए नाम, नाम लिख दिया क्योंकि मुझे लगा अगर दो बजे रात गिराएगा तो BANKNIFTY गिराएगा, नहीं गिराया। चलिए उसके बाद मैंने क्या लिखा, दो तेईस पे, ध्यान दीजिएगा दो तेईस, इसको बहुत बड़ी नोट करेगा, दो तेईस पे ऐसा लिखना, tomorrow very big red day, शायद दो सौ से तीन सौ पॉइंट कल निफ्टी गिरेगा, आज अब रिकवरी मोड रहेगा, आज अब रिकवरी, दो तेईस पे लिख रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। ये पहला वेनेसडे होगा आफ्टर सो मेनी वीक्स जहां मार्केट ग्रीन होगा, otherwise last three Wednesdays were fully red but next day recover हो जाता था। Now tomorrow big red and Friday first half big red. चौदह बज के तेईस मिनट यानी कि दो तेईस के बाद मार्केट का क्या हुआ वो भी हम चेक करना चाहेंगे आज। तो यहाँ पे हम पाँच मिनट की कैंडल लगा देते हैं, ठीक है। तो दो तेईस के बाद क्या हुआ मार्केट का वो देखते हैं। यहाँ पे टाइम कितना चल रहा है, तेरह चालीस, दो, ये दो तेईस, ये, ये, ये इस कैंडल पे मैं लिख रहा हूँ। और यहाँ से निफ्टी कहाँ भागा कि अभी तेज होगा बोल के, इतना भागा, सौ पॉइंट की तेजी आई इसके बाद, ये लिखने के बाद। मिला लीजिए टाइमिंग के साथ, तब तक निफ्टी डाउन ट्रेंड में ही था, देख लीजिए आप। मैंने लिखा आज तेज होगा, लिखा देखिए आप, कहाँ गया, ये रहा, दो तेईस पे, दो बज के तेईस minute, tomorrow very big red day, शायद दो सौ से तीन सौ पॉइंट कल गिरेगा, आज अब रिकवरी मोड रहेगा, ये पहला वेनेसडे होगा आफ्टर सो मेनी वीक्स जहां मार्केट ग्रीन होगा, अदरवाइज लास्ट थ्री वेनेसडे, उसमें सत्ताईस वाला ग्रीन ही था, last three Wednesday were fully red but next day recover हो जाता था, now tomorrow big red and Friday first half big red. तो दो तेईस पे लिख दिया, अब रिकवरी मोड में रहेगा मार्केट, ठीक है ना। एक्यूरेसी आठ हजार आपको एक साल की फीस इसकी होनी चाहिए, इसकी होनी चाहिए पच्चीस हजार रुपये महीने की फीस, ठीक है। चलिए छोड़ दीजिए अब, और फ्राइडे तक ही रहेगा, उसके बाद तीस हज़ार रुपये लगेगा साल का, अलाउड नहीं है उसका। अब आ जाते हैं हम लोग, अब आपको बताता हूँ मैं क्या होगा क्या नहीं हुआ। देखिए अपन पहले वेनेसडे वेनेसडे चेक करते हैं। ये आज का वेनेसडे, इसके पहले वाला वेनेसडे तीन तारीख, ध्यान दीजिएगा ये वेनेसडे आज का हो गया, ठीक है। अब तीन तारीख को क्या हुआ, तीन तारीख को पूरी तरह से रेड हुआ मार्केट, ऊपर खुल के इक्कीस छः सौ इकसठ का ओपनिंग है, लेकिन क्लोज हुआ इक्कीस पाँच सौ सत्रह पे। एक तारीख का जो वेनेसडे था, तीन तारीख का जो वेनेसडे था, इक्कीस छः सौ कितना लिखा था मैंने, एक सेकंड, इक्कीस छः सौ इकसठ पे ओपनिंग हुआ था और क्लोज हुआ इक्कीस पाँच सौ सत्रह पे, और पाँच सौ वाला लो भी बनाया था उसने। तो ये वेनेसडे आपको समझ में आ गया वेनेसडे को क्या, लेकिन अगले दिन क्या करता था वो, इकसठ पे ओपनिंग हुआ और इक्कीस पाँच सौ सत्रह पे क्लोज हुआ, यानी बुरी तरह से रेड हुआ। लेकिन अगले दिन क्या करता था, गैप अप खोल के उस हाई को काट देता था। समझ में आया? बुधवार के अगले दिन, ये आपको एक बुधवार का नज़ारा दिखाया हूँ, ठीक है। एक तारीख के पहले सत्ताईस तारीख था, ये एक अलग बुधवार था सत्ताईस तारीख वाला। इसके अलावा कंटिन्यू देखते जाइए आप, सत्ताईस तारीख वाले बुधवार में निफ्टी बढ़ा और नेक्स्ट डे भी बढ़ा, ठीक है, क्योंकि एक्सपायरी थी उस समय, आपको याद होगा तो ये एक्सपायरी के कारण से ऐसा हो गया था, क्योंकि अट्ठाईस को एक्सपायरी थी, आपको पता है, ठीक है। मैं तो घूमने गया हुआ था। और इसके पहले जो बुधवार था सत्ताईस के पहले, वो इक्कीस तारीख को था। तो इक्कीस तारीख को देखिए, एक मंगल को बड़ा रेट था, तो एक नया लो बना के रिकवरी किया था, नया लो, ठीक है, और उसके बाद एक तेजी हुई। तो लगभग हर बुधवार ने इक्कीस सत्ताईस के पहले बीस ही होगा ना, सॉरी बीस को बुधवार था, बीस को, तो बीस को आप देखो क्या बड़ा ऊपर खुला था, कहाँ खुला था, इक्कीस पाँच सौ पचास पे खुला था और बंद हुआ इक्कीस एक सौ पचास पे। लेकिन गुरुवार को क्या किया, नीचे लेके ऊपर खींच दिया। तो हर बार बुधवार को गिरता था, गुरुवार को खींच देता था, शुक्रवार तक तो हमारी होश उड़ा देता था। इस बार क्या हुआ, बुधवार को खींचा है तो गुरु और शुक्र जय धनाधन। इस बार दो दिन मंदी, बुधवार को तेजी। पहले क्या होता था, दो दिन तेजी, बुधवार को मंदी। ट्रेंड को समझिए। कल मुझे लगता है, इसको देखते हुए मैं लॉजिकली बताया हूं, देखिए रॉन्ग राइट हो सकता है, कल मुझे लगता है दो सौ से तीन सौ पॉइंट कल निफ्टी गिर सकता है। BANKNIFTY का तो पूछो मत, नौ सौ पॉइंट भी कल गिर सकता है। कितना? और अगर नहीं गिरता है तो शायद कल एक बार उस इक्कीस आठ सौ चौंतीस का हाई को तोड़ेगा। वो चांसेस कम है लेकिन हो सकता है। तो अब आ जाते हैं हम एक बार देखते हैं निफ्टी में आज हुआ क्या। यहाँ पे हम सिक्स मंथ, तो निफ्टी ने भी ट्वेंटी एस एम ए छू दिया था आज, आपको वो भी दिखा देता हूँ। BANKNIFTY तो बहुत ही दो बार क्लोज भी हो चुका। तो निफ्टी का देखिए ट्वेंटी एस एम ए था आज, आ, इक्कीस चार सौ अट्ठासी, कितना था? इक्कीस फोर एटी एट, ये एस एम ए था, twenty S M A. S M A मतलब simple moving average, twenty days simple moving average. और ई एम ए था निफ्टी का इक्कीस तीन सौ चौरानवे, ये ट्वेंटी ई एम ए था। हमने ई एम ए आज नहीं छुआ, एस एम ए लेकिन छू दिया बीस वाला। कैसे छू दिया? क्योंकि आज का लो था इक्कीस चार सौ अड़तालीस, इससे चालीस पॉइंट नीचे गया था, लेकिन इसको नहीं छुआ। इसको कल छू देगा भाई, घबराइए मत। कल का दिन मुझे जैसा लगता है, अब वो कोई क्या न्यूज़ आएगी क्या नहीं, और ये आज का जो खिंचाव है वो फंसाने का ही होना चाहिए। देखिए अब इसका एक और एनालिसिस करते हैं, लेकिन लेकिन मैं ये नहीं बोल रहा कि कल ऐसा ही होगा, लेकिन लगता है ऐसा। जो लॉजिक मैंने समझा है बुधवार वाला लॉजिक, वो भी काम आएगा आपके। एक बार मैं तीन महीने का इसको चार्ट कर लेता हूँ और आपको वो बॉक्स वापस समझाता हूँ जो बॉक्स मैंने समझाया था। ये बॉक्स जो है, this particular box, जहाँ इक्कीस पाँच सौ और इक्कीस आठ सौ चौंतीस का बॉक्स था, लेकिन आप देखिए तीन दो बार मार्केट इक्कीस पाँच सौ के नीचे गया, लेकिन दो बार में एक बार भी क्लोज नहीं किया। देखिए एक बार कब गया, आठ तारीख को हमने इक्कीस चार सौ बानवे का लो बनाया, आठ तारीख को, आठ तारीख को यानी कि डे बिफोर यस्टरडे, यानी कि सोमवार को। सोमवार को हम कहाँ गए थे, twenty one four ninety two, but उसके बावजूद क्लोजिंग जो थी वो इक्कीस पाँच सौ के नीचे नहीं आई। इक्कीस पाँच सौ का लो कब बना था, तीन तारीख को, उस दिन भी बुधवार था, ठीक है, तीन तारीख को भी बुधवार था, आप चेक कर लीजिएगा। तो तीन तारीख को इक्कीस पाँच सौ रुपया, इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपया पैंतीस पैसा का लो बना था निफ्टी में। तीन तारीख को, एक तारीख को हाई बना था, एक जनवरी को हाई बना था इक्कीस आठ सौ चौंतीस, तीन तारीख को लो बना था इक्कीस पाँच सौ। तो ये तीन सौ चौंतीस पॉइंट की रेंज बनाया है इसने। कितनी बनाया, एक तारीख से तीन तारीख के बीच में। एक तारीख को ये हाई था, एक जनवरी को इक्कीस आठ सौ चौंतीस, और तीन तारीख को ये लो था। तो ये तीन सौ चौंतीस पॉइंट का डिफरेंस है, ये रेंज है। अब ये वाला जो इक्कीस पाँच सौ है, इसको निफ्टी ने तोड़ा जरूर आठ तारीख को। कितनी तारीख को, आठ जनवरी को इक्कीस चार सौ बानवे का लो बनाया, लेकिन क्लोजिंग इसके नीचे नहीं दिया, जो मैंने आपको वेडनेसडे के वीडियो में समझ, सॉरी मंडे के वीडियो में समझ। आज भी निफ्टी ने इसको तोड़ा, आज तो नया लो बनाया इक्कीस चार सौ अड़तालीस, मगर आज भी क्लोजिंग करते करते वो 500 के ऊपर ही क्लोज हुआ। कितना क्लोज हुआ आज? 618। और अगर देखा जाए तो ये इस वीक की हाईएस्ट क्लोजिंग है। इस वीक में हमने मंडे को हाई बनाया था 763, मगर मंडे को क्लोज कहाँ किया था हमने? 513 पे। मंगलवार को क्लोजिंग कहाँ आई थी? 544 पे। आज क्लोजिंग आई है सबसे ऊंची। तो ये एक बुल्स के लिए पॉजिटिव पॉइंट है कि वीक का लो जरूर बना 448 का, लेकिन क्लोजिंग वाइज सबसे ऊपर क्लोज हुआ। और ये अभी तक इस बक्सा में बरकरार है, ऊपर जा सकता है। तो मैं इसको देखते हुए आपको टारगेट दे रहा था इक्कीस एक सौ छियासठ, तीन सौ चौंतीस पॉइंट अगर आप इक्कीस पाँच सौ से माइनस करोगे, क्योंकि इक्कीस पाँच सौ दो बार टूट चुका है लेकिन क्लोजिंग बेसिस नहीं टूटा। जब तक कोई चीज़ क्लोजिंग बेसिस नहीं टूटती है तब तक उसको टूटा हुआ मा, मानो मत। इक्कीस एक सौ छियासठ का टारगेट बनता है। अगर ये बक्सा के नीचे एक क्लोजिंग आ जाती, क्लोजिंग आई नहीं है अभी तक, तो हो सकता है हाई को भी छू दे कल, लेकिन चांसेस कम है, याद रखिए। अगर कल छूता है तो शुक्रवार और सोमवार में ये 500 पॉइंट गिरेगा। फ्राइडे और मंडे के बीच में ये 500 पॉइंट गिरेगा अगर कल ऊपर वाला एंड छूता है, इक्कीस आठ सौ चौंतीस वाला छूता है। ठीक है, इसको भी नोट कर लीजिएगा, क्योंकि अभी इसका 20 EMA बाकी है, आज SMA छू दिया, ठीक है। तो यही एक कारण है, मैं आपको उस दिन भी सोमवार को भी बोला था कि यहाँ मुझे एक ही डाउट दिख रहा है कि वो 500 के नीचे क्लोज क्यों नहीं किया, जबकि, जबकि BankNIFTY, BankNIFTY को अगर आप देखोगे तो BANKNIFTY में भी मैं ऐसा ही बक्सा बना लेता हूँ तो आपको क्लियर हो जाएगा। अब BANKNIFTY क्यों वीक है आप में से कई समझदार लोग समझ गए होंगे। BANKNIFTY का इस वीक का 3 दिन हुआ है, पिछला वीक पिछला वीक का हाई था 48,450 और उससे पहले वीक का हाई था 48,636। 48,450 का हाई था पिछले वीक और पिछले वीक 47,480 का लो था, 1000 पॉइंट का डिफरेंस था। पिछले वीक का हाई था 48,450 और 47,480 का लो था बैंक निफ्टी का। तो ये बक्सा में आ गया, ठीक है। इसमें मैं 600 भी ले लिया हूँ। कल भी बैंक निफ्टी ने, सॉरी, मंडे को भी इसके लो के नीचे क्लोज किया, ट्यूसडे को भी लो के नीचे क्लोज किया और आज भी लो के नीचे ही क्लोज किया। कौन से लो के नीचे? 47,480 जो पिछले वीक का लो था। तो बैंक निफ्टी भयंकर वीक है। बैंक निफ्टी में बहुत ज़्यादा चांसेस है कि हम 46,600 का भाव देखें दो दिन के अंदर अंदर। हो सकता है कल ही देखें, हो सकता है कल ही देखें। आज की क्लोजिंग 47,360 आई है, उसके बावजूद बोल रहा हूँ एक बार बैंक निफ्टी अपना इस 50 EMA को टच करने आएगा। 50 EMA कितना है? 46,437, 46,437। तो हम 46,500 का भाव देख सकते हैं। किसमें? बैंक निफ्टी में। और ये अभी तक वीक है, कंफर्म वीक है, खाली वीक नहीं है, कंफर्म वीक है, क्योंकि इस बक्सा के नीचे ही चल रही है। ये देखिए यहाँ पे पिछले वीक से हमने नीचे क्लोज किया था, पिछले वीक का क्लोजिंग था 40 लो था 47,481, जहां मार्केट 1000 पॉइंट गिरते हुए आया था, हाई से नीचे 1000 पॉइंट गिरा था और ये लो बनाया था। लेकिन पिछले वीक के लो के नीचे हम 3 दिनों से क्लोज कर रहे हैं, पिछले 3 दिनों से कंजिक्यूटिवली, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, यानी कि बैंक निफ्टी में 1000% चांस है कि कितना ये हाई है, 46, 48, 636 माइनस 1200 पॉइंट ये हो गया, 1100 पॉइंट 47,480 से, 47,480 से 1100, 46,400 तक बैंक निफ्टी आएगा ही आएगा। इसको लिख लीजिए आप, इसमें प्लस माइनस 100 लिख लीजिए, लेकिन ये भी आएगा। कब तक आएगा? 2 से 3 दिनों में। अगर कल तेजी होती है तो भी मंगलवार तक आ जाएगा।
तो BankNifty क्लियरली वीक है क्योंकि इसने तीन कंटी-, तीन कंसेक्यूटिव डे पिछले वीक के लो के नीचे क्लोज किया, जबकि निफ्टी ने पिछले वीक का लो इक्कीस पाँच सौ के नीचे एक बार भी क्लोज नहीं किया, लेकिन दो बार उसके नीचे गया। कब कब गया? <coughs> एक मंडे को गया इक्कीस चार सौ बानवे और एक आज वेनेसडे को गया इक्कीस चार सौ अड़तालीस, लेकिन क्लोज नहीं किया। तो निफ्टी और BankNifty में एक डाइवर्जेंस चल रहा है। क्या डाइवर्जेंस चल रहा है? BankNifty अपने 20 ईएमए के नीचे कंजिक्यूटिवली तीसरे दिन क्लोज कर रहा है, third day consecutive, third consecutive close below 20 EMA, third consecutive close below 20 EMA BankNifty में। इसकी 20 ईएमए की वैल्यू कितनी है? 47,478। इसके नीचे पिछले तीनों दिन से ये क्लोज कर रहा है। देखिए पिछले तीनों दिन की क्लोजिंग क्या बता रहा हूँ मैं आपको, मंडे की थी 450, इसके नीचे है, ट्यूसडे की थी 242 और आज की क्लोजिंग है 360। तीनों दिन इसने 20 ईएमए के नीचे क्लोज किया, लेकिन आज एक ग्रीन कैंडल जरूर बनाया क्योंकि ओपनिंग से ऊपर आया, मगर इस टेरिटरी में नहीं घुस पाया। कौन सी टेरिटरी में? 47,480। तो जब जब BankNifty 47,480 के पास आएगा, plus minus पचास पॉइंट, प्लस माइनस पचास पॉइंट, ये स्पॉट का लेवल लिख लीजिए, आपको ठोकना है और 100 पॉइंट ऊपर का स्टॉप लॉस डाल देना। इससे 50 पॉइंट ऊपर दिखे या एग्जैक्टली ये दिखे, अगर ये एग्जैक्टली इस पर ठोकते तो 150 पॉइंट ऊपर का स्टॉप लॉस डालना, और इससे 50 पॉइंट ऊपर दिखे तो और 100 पॉइंट ऊपर का डाल देना। ठोकना ही ठोकना है। इसके बाप को भी यहाँ आना है, शायद कल ही आ जाए। चलिए, तो निफ्टी में ये डिफरेंस आपको मैंने समझाया। यही चीज निफ्टी में नीचे क्लोज नहीं हुई। देखिए वापस ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। बॉक्स ऐसा ही निफ्टी में भी बना। कुछ चीजें बहुत आसान होती है एनालिसिस करने के, लोग आपको कहाँ कहाँ तक की कहानियां बता देते हैं, सिंपल इसको नहीं कर देते एनालिसिस को। तो देखिए यहाँ पे हम, ये था पिछले बुधवार का लो इक्कीस पाँच सौ, ये हमारा इस मंडे को टूटा था आठ तारीख को, मगर इसके नीचे क्लोज नहीं आई, जबकि BANKNIFTY में इस लो के नीचे तीनों दिन आई है, इस वीक की तीनों दिन आई है। निफ्टी में दो बार इस लो के नीचे गया, एक मंडे को गया, एक आज गया, लेकिन एक बार भी इसके नीचे क्लोज नहीं आई। तो ये कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव सरप्राइज दे सकता है, या फिर आज एक ट्रैप होगा, क्योंकि कल बुध, ये पहला बुधवार था जहां पे हम उछाल रहे हैं, ठीक है। हालांकि सत्ताईस को पॉजिटिव हुई थी उस दिन, लेकिन वो एक्सपायरी का मूव था वहाँ पे, ठीक है। अट्ठाईस को एक्सपायरी थी मंथली वाली। तो क्लियर है, होप मैंने एनालिसिस अच्छे से किया। लाइक्स आप लोग बराबर दोगे। मेरा मानना कल एक ड्रास्टिक गिरावट होगी, या कल हम एक ही दिन में आठ सौ चौंतीस के ऊपर दिखाएंगे और मंगलवार तक हम फिर लिख लीजिए आप लोग इक्कीस हज़ार एक सौ छियासठ दिखा देंगे। अगर कल हम इक्कीस आठ सौ चौंतीस क्रॉस भी करते हैं तो भी, हालांकि बहुत बड़ी बात हो जाएगी ये क्रॉस करना, क्योंकि अभी बहुत दूर है मंजिल। आज की क्लोजिंग आई है छः सौ अट्ठारह, तो भैया दो सौ बीस पॉइंट कल भागना पड़ता है तब जाके वो हाई छूता है। मुझे तो नहीं लगता है, मुझे कल दो सौ पॉइंट गिरने वाला कंफर्म लगता है। तो जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद। लेकिन निफ्टी अभी भी टेक्निकली बॉक्स बरकरार है, हालांकि नीचे अब देखो ऊपर का दरवाजा और नीचे का दरवाजा समझाता हूँ आपको क्या होता है, सिखा देता हूँ आज एक नई चीज़ और। ये नीचे के दरवाजे में पाँच सौ वाले में यहाँ, यहाँ तुमने लात मारी, यहाँ लात मारी, यहाँ लात मारी और आज चौथी लात भी मारी, लेकिन क्लोज नहीं कर पाए। इसके नीचे, इसके नीचे गए जरूर लेकिन क्लोज नहीं कर पाए। जबकि इक्कीस आठ सौ चौंतीस के दरवाजे में सिर्फ तुमने एक बार लात मारी। तो मुझे एक चीज़ बताइए, कौन सा दरवाज़ा वीक हो जाता है जि, जिसमें आप लात मारते हो बार बार या एक बार? जिस दरवाजे में आप चार बार लात मारते हो तो पांचवी बार बहुत चांसेस है कि वो दरवाज़ा सीधा टूट जाए, यानी कि कल बड़ी रेड क्लोजिंग आ जाए। लेकिन इस दरवाजे को हमने खाली एक बार लात मारी हल्की सी, तो यहाँ ये एरिया वीक हो गया है। भले हमने इसके नीचे क्लोज नहीं किया लेकिन पाँच सौ का जोन वीक हो गया है, क्योंकि कोई चीज़ बार बार टेस्ट हो रही है मतलब वो टूटने वाली है।
ठीक है, ये समझने की बात है। रेस्ट ऑल ओके। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद। Nine six three five four seven six seven double eight पे व्हाट्सअप करिएगा अगर आपको वेबिनार या वो ट्रेडिंग ग्रुप ज्वाइन करना है। बट ट्रेडिंग ग्रुप में शुक्रवार तक ही फैसिलिटी रहेगी, उसके बाद बत्तीस हज़ार चार्जेस रहेंगे, एट थाउजेंड की जगह बत्तीस हज़ार, ठीक है। और वेबिनार भी दस हज़ार वाला जो है तेरह तारीख से स्टार्ट है, तो आप लोग इस आ, आज हो गया दस, तो दो दिन में आप करना तो कर लीजिए ज्वाइन। शनिवार को क्लास स्टार्ट होगी, तो अगर आपको ज्वाइन करना तो कर लीजिए, फ्राइडे तक आपको अलाउड है। उसके बाद अगली जब भी वेबिनार अनाउंस होगी वो तीस हज़ार से नीचे की रेट में नहीं होगी, ठीक है। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद।